दिल दहला देने वाली खबर uttar pradesh के हाथरस से आ रही है। देखिए, स्कूल की समृद्धि के नाम पर एक बच्चे की हत्या कर दी गई। दूसरी क्लास के बच्चे को गला घोंटकर मार डाला गया। स्कूल के कैंपस में पूजा पाठ और तंत्र मंत्र से जुड़े सामानों की बरामदगी हुई है। पुलिस के मुताबिक गला दबाकर मासूम बच्चे को मारा गया। स्कूल की तरक्की को लेकर तंत्र मंत्र और अंधविश्वास का पूरा खेल रचा गया। और सोचिए, इक्कीसवीं सदी है और स्कूल संचालक का पिता भी तंत्र मंत्र से जुड़ा था। इससे भी पहले स्कूल में एक बच्चे की बलि का प्लान था। आरोपियों ने पूछताछ में खुलासा किया है कि पहले वो बच्चा शोर मचाने के बाद बच गया था। इस मामले में पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। अब सोचिए, मातम का माहौल है पूरे परिवार में। उन्होंने अपने संतान को खोया अंधविश्वास के नाम पर हाथरस में। हिमांशु का सीधा रुख करेंगे, हमारे सहयोगी वहाँ पर पहुँच चुके हैं। हिमांशु, क्या ये पूरी खबर है? पुलिस ने अब तक कार्रवाई के नाम पर एक्शन क्या लिया है? आक्रोशित होंगे माता पिता और परिजन, क्या कह रहे हैं, ये सब कुछ बताइए विस्तार से।
देखिए, सबसे पहले तो पुलिस ने जब उनको कंप्लेन मिली तो बॉडी बरामद हुई। बॉडी बरामद करने के बाद पुलिस ने पोस्टमार्टम कराया, गाड़ी को सीज किया और उसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन किया तो इस पूरे मामले में पुलिस को पता चला कि तीनों जो बच्चा है 11 साल का, उसकी हत्या स्कूल प्रीमिसेस में ही कर दी गई थी। तीन लोगों ने उसकी गला दबाई थी और उसके बाद मोटिव और ज्यादा परेशान करने वाला पुलिस को पता चला, क्योंकि जो मोटिव था वो ये था कि स्कूल की बढ़ोतरी हो, समृद्धि हो, जो लोन वगैरह है वो चुक जाए, इसके लिए बलि देने की साजिश जो स्कूल प्रबंधक है उसके पिता की तरफ से रची गई थी। इसमें कुल चार और लोग शामिल थे और इसके बाद पुलिस ने पाँच लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें ये आरोपी भी शामिल हैं। और अब पुलिस ने जो स्कूल है, स्कूल के बैक साइड पे एक हैंडपंप है, वहाँ से भी पूजा पाठ के तंत्र मंत्र से जुड़े सामान बरामद किए हैं। इन्वेस्टिगेशन में आशुतोष ये बात निकल करके सामने आई है कि जब बच्चे को वो 22 तारीख को उठाया उन्होंने, वो सो रहा था हॉल के अंदर स्कूल में, तो जब उसे उठाया तो उसकी शायद नींद खुल गई, जिसकी वजह से आपाधापी में तीन लोगों ने स्कूल के अंदर ही उसकी गला दबाकर हत्या कर दी और फिर बॉडी को ले जाकर के कार में छिपाया और पूरे मामले को रफा दफा करने की कोशिश की थी।
हम्म। ठीक है हिमांशु। हम्म हिमांशु शुक्रिया।
जी आशुतोष।
और देखिए, स्कूल की तरक्की कहां हुई, वो तो औंधे मुंह गिर पड़ा। इसके सभी संचालक और जितने लोग भी संलिप्त थे गिरफ्तार कर लिए गए। स्कूल पर खतरा है, अब कहां इसमें तरक्की हो रही है? इक्कीसवीं सदी है, निर्मम तरीके से हत्या और आक्रोशित है परिजन।